तो नमस्कार दोस्तों, सिविल सॉल्यूशन में आप सभी का फिर से स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Paver block के बारे में। तो आज Paver block कैसे बनता है, इसके यूजेस क्या हैं और इसके फ़ायदे जो भी हैं आज आपको बताया जाएगा इसी वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं उस प्लांट पे जहाँ पे हमारा Paver block तैयार किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ इतने सारे मोल्ड्स इसके जो हैं रखे हुए हैं और ये हमारा जो फ्रेश अभी कास्ट होके आया है उसे यहाँ पे रखा गया है और जो हमारे ऑलरेडी बन चुके हैं Paver block उसे सेट किया गया है। और ये जो गनी बैग है इससे इसको जो हम जूट का बोरा जिसे कहते हैं इसी से पानी और मॉइस्चर को बरकरार रखने के लिए यानी उसकी क्योरिंग करने के लिए इसे दिया जाता है। और हमारा जो ये मिक्सर है इससे मिक्स करके उसके बाद इसके मोल्ड पे इसे डाला जाता है। और आप देख सकते हैं ये जो हाइड्रोलिक मशीन है ये वाइब्रेट करने का काम करती है और इसी के वाइब्रेशन के थ्रू, इसी के वाइब्रेशन से आपका जो मटेरियल को कॉम्पैक्शन करने का काम किया जाता है। देखिए जो फर्स्ट एंड है वहाँ से उस मोल्ड पे जो हमारा मटेरियल है उसे भरा जाएगा, उसके बाद उसे छोड़ दिया जाएगा और हमारा जो ये वाइब्रेटर मशीन है ये खुद ऑटोमेटिकली उसे वाइब्रेट करते लास्ट एंड तक उसे पहुंचाएगा। लास्ट एंड जब पहुंच जाता है तो इसका मतलब आपका मटेरियल पूरी तरह से कॉम्पैक्शन हो गया है और इसमें स्ट्रेंथ जो है उसमें मैक्सिमम स्ट्रेंथ आता है। आप सभी जानते हैं कि जो जब भी हमारा मटेरियल को कॉम्पैक्शन अच्छे तरीके से किया जाएगा तो उसमें स्ट्रेंथ सही तरीके से आता है। अब देखिए यहाँ पे किस तरह मोल्ड को फील किया जाता है।
तो दोस्तों, अब हम Paver block paver block के डायमेंशंस में आते हैं, यानी इसका लेंथ, ब्रेथ और डेप्थ कितना होना चाहिए और कितना होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो जैसा कि इसका लेंथ होता है 200 से 215 mm, जो हमारा स्टैंडर्ड साइज़ है वो 200 से 215 mm तक का है, वो आपका लेंथ हो गया। और इसका जो ब्रेथ है वो आपका 150 mm से 170 mm तक लिया जाता है। और इसका जो डेप्थ है वो 20 से 60 mm तक स्टैंडर्ड साइज़ है, यानी जो हमारा नॉर्मल यूज़ होने वाला साइज़ है वो है 20 से 50-60 mm तक का इसका डेप्थ। ये हमारा जनरली यूज़ होने वाला Paver block है, मगर कभी-कभार हम एरिया के हिसाब से वो डेप्थ आपका वेरी करता है। अगर हम मतलब उस हेवी एरिया में जहाँ ट्रक वगैरह पार्क किए जाएंगे उस एरिया में लगाएंगे तो उसका जो डेप्थ है वो 100 mm तक भी चला जाता है। और इसके ड्यूरेबिलिटी और लाइफ के बारे में बात करें तो ये कम से कम 20 से 22 साल तक आराम से चलता है, कोई भी इसमें परेशानी नहीं आती है। बेनिफिट्स की अगर बात करें हम तो देखिए दोस्तों, थोड़ा मोबाइल स्क्रीन में आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा क्योंकि इसी में मैं वीडियो बनाता हूं और ऐसे मैं वर्बली आपको पूरा कोशिश करूंगा कि आप इससे समझ जाइए। तो जैसे हम अगर इसका बेनिफिट्स का बात करें तो बेनिफिट्स आपका जो है ये स्लिप रेजिस्टेंस है, मतलब जल्दी से इसमें आप स्लिप या स्किड नहीं कीजिएगा। उसके बाद इसे लगाने के बाद ये इसमें लोड बेयरिंग कैपेसिटी रहता है, यानी ये जल्दी से धंसेगा नहीं या फिर जल्दी से वो जगह आपका डैमेज नहीं होगा। और अगर दूसरे इसके बेनिफिट्स के बात करें तो ये रेनी सीज़न में सबसे अच्छा काम करती है। इसमें कोई भी किसी भी तरह का स्लिपेज वगैरह नहीं होता है, पानी इसके थ्रू ही आपका ग्राउंड लेवल में चला जाता है और इसमें कोई भी तरह का परेशानी आपको फेस नहीं करना पड़ेगा, कीचड़ वगैरह नहीं होता है। तो रेनी सीज़न के टाइम में ये सबसे ड्यूरेबल है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि 20 से 22 साल तक आपको उस जगह को देखना नहीं पड़ेगा जहां आप Paver block इस्तेमाल किए हैं। देखिए, थोड़ा बहुत कंक्रीट भी 20 से 22 साल तक नहीं चल पाता है कंक्रीट पेवमेंट, और अगर आप उसे ऐसे ही खुला छोड़ देंगे जैसे मड या डस्ट एरिया में तो आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम डेली फेस करना पड़ेगा। रेनी सीज़न में कीचड़ वगैरह का प्रॉब्लम जो है, तो सबसे बेस्ट है आपका Paver block.
और अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो ये पार्किंग एरियाज़ में मोस्टली यूज़ होता है। उसके बाद कोई भी पेवमेंट जहाँ पे आप चल रहे हैं वहाँ आप यूज़ कर सकते हैं। अपने गार्डन में जहाँ भी रास्ते वगैरह छोटे मोटे हैं उधर आप यूज़ कर सकते हैं इसको। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। और आपके जो किचन, बड़े-बड़े किचन होते हैं जहाँ मेस वगैरह चल चलता है, वहाँ क्या है कि डेली आपका वो पानी का उसमें बहुत सारा यूज़ होता है, तो थोड़ा उसके स, जो सरफेस है जो आपका उस एरिया का थोड़ा स्लिपरी हो जाता है। तो उस जगह पे अगर पेमेंट के मतलब पेमेंट में अगर हम Paver block का इस्तेमाल करेंगे तो उसमें थोड़ा स्लिप होने का चांसेस कम हो जाता है और आपका जो नॉर्मल एक्सीडेंट वगैरह है ये भी थोड़ा बहुत कम हो जाता है। मटेरियल की अगर हम इसमें बात करें तो मटेरियल जो नॉर्मल यूज़ होता है वो है सीमेंट, जो कि पीपीसी सीमेंट इसमें यूज़ होता है। एग्रीगेट आपका कोर्स एग्रीगेट और fine aggregate, coarse aggregate ten to twenty M M तक इसमें चलता है और आपका जो फाइन एग्रीगेट है इसमें सैंड या फिर फ्लाइस भी कहीं-कहीं यूज़ होता है। केमिकल में हम ज़्यादातर एडमिक्सचर का यूज़ करते हैं ताकि सेटिंग टाइम को हम घटाने के लिए केमिकल में एसिलेटर जो कि आपका <clears throat> एडमिक्सचर है उसे यूज़ करते हैं ताकि जल्दी से जल्दी ये सेट हो जाए। यही हमारा ये आपका एम फोर्टी ग्रेड का इसमें कंक्रीट हम ये मिक्स डिज़ाइन इसमें यूज़ करते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, कमेंट भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और सब्सक्राइब जिन्होंने अभी तक नहीं किया है प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि थोड़ा मोटिवेट मैं भी होता रहूँगा और आपको कोशिश करूँगा अच्छे से अच्छे वीडियो देने का। धन्यवाद।